बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I am Mohammad Fawad Malik और आज का हमारा आर्टिकल है Doppler Effect। तो आइए देखते हैं स्टूडेंट्स, ये इफेक्ट बहुत ही बेसिक सा है जिसमें source और observer के दरमियान में जब भी relative motion exist करेगी, सुनी जाने वाली फ्रीक्वेंसी में अपेरेंटली चेंज जनरेट हो जाता है। और इस फिनोमिनन को सबसे पहले Austrian physicist Johann Christian Doppler ने ऑब्जर्व किया था। जब वो स्टार से आने वाली लाइट को स्टडी कर रहा था, उसने सेम source की लाइट लेबोरेटरी में जनरेट की और उसकी फ्रीक्वेंसी को स्टार से आने वाली लाइट की फ्रीक्वेंसी से कंपेयर किया और रिजल्टिंग दोनों फ्रीक्वेंसीज में कुछ डिफरेंस जनरेट हो गया। जॉन डॉपलर ने यह सोचना शुरू किया कि ऐसा किस वजह से है, तो बात यह पता चली कि उस स्टार का अर्थ के साथ relative motion है जिसकी वजह से फ्रीक्वेंसी में ये अपेरेंटली चेंज जनरेट हो रहा है। फिर इसी इफेक्ट को जॉन डॉपलर ने sound waves के केस में यूज किया। उसके लिए एग्जांपल देखें तो फर्ज कर लें कि एक observer प्लेटफॉर्म पे खड़ा हुआ है और दूर एक लोकोमोटिव है जो कि एक सायरन जनरेट कर रहा है। अब स्टूडेंट्स, लोकोमोटिव सायरन जनरेट करता हुआ observer की तरफ आ रहा है और उसको क्रॉस करता है, तो सुनी जाने वाली फ्रीक्वेंसी कुछ इस तरह से हमें सुनाई देगी। जी स्टूडेंट्स, हमने सुना है कि जैसे लोकोमोटिव observer के पास आ रहा था हमें अपेरेंट फ्रीक्वेंसी बढ़ती हुई सुनाई दे रही थी, और जैसे ही लोकोमोटिव ने observer को क्रॉस कर लिया तो उसके बाद फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आहिस्ता आहिस्ता डिक्रीज होना शुरू हो गई। तो ऐसा किस वजह से होता है, उसके लिए देखिए कि फर्ज कर लें कि हमारे पास एक source ऑफ साउंड है और उसके सामने एक observer है। Initially source of sound constant frequency की साउंड प्रोड्यूस कर रहा है जो कि एवरी पॉसिबल डायरेक्शन में इक्वली ट्रांसमिट हो रही है। अब स्टूडेंट्स, अगर हम ऑब्जर्व करें तो observer को एक सेकंड में रिसीव होने वाली फ्रीक्वेंसी फर्ज कर लीजिए 5 हर्ट्ज है। अब हम source को मूव करवाना शुरू करते हैं with a constant speed towards observer. तो स्टूडेंट्स, आप लोग देख सकते हैं कि source और observer के दरमियान में फ्रीक्वेंसी की वैल्यू बढ़ गई है और सेम 1 सेकंड के अंदर पहुंचने वाली फ्रीक्वेंसी की वैल्यू 5 से इंक्रीज होके 8 बन चुकी है। तो इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू अपेरेंटली बढ़ रही है। लेकिन अगर हम इनिशियल सिचुएशन को दोबारा से कंसीडर करें जिसमें source स्टेशनरी फॉर्म में साउंड जनरेट कर रहा था, अब हमने इसको observer से अवे मूव करवाना है with the same constant speed. अब स्टूडेंट्स, आप लोग देख सकते हैं कि observer तक पहुंचने वाली फ्रीक्वेंसी पहले वाली फ्रीक्वेंसी से कम हो जाती है और इसकी वैल्यू 3 हर्ट्ज आ जाती है, जो कि साउंड के कम होने का बायस बनती है। इसी वजह से हम कह सकते हैं कि whenever there is a relative motion between source and observer, there is an apparent change in the frequency of sound and this effect is known as Doppler effect. आइए अब हम इसकी statement लिखते हैं।
statement में हम लिखेंगे the apparent change in the frequency of sound due to relative motion between source and observer is called Doppler's effect. अब स्टूडेंट्स सपोज कीजिए कि हमारे पास एक सोर्स ऑफ साउंड है जो कि एक साउंड जनरेट कर रहा है जिसकी स्पीड v, फ्रीक्वेंसी f और वेवलेंथ लैम्डा के इक्वल है। हमने यहाँ पे डिफरेंट केसेस डिस्क्राइब करने हैं जिसमें हम सोर्स को मूव करवाएंगे टुवर्ड्स और अवे फ्रॉम द observer, फिर observer को मूव करवाएंगे टुवर्ड्स और अवे फ्रॉम द source. तो आइए इसमें फर्स्ट केस को डिस्क्राइब करते हैं जब source और observer दोनों एक दूसरे के लिहाज से स्टेशनरी होंगे। तो इसमें केस नंबर 1 है when source and observer are stationary. इस सिचुएशन में स्टूडेंट्स ऑब्जर्व करें कि एक स्टेशनरी source एक साउंड प्रोड्यूस कर रहा है और उसके सामने एक स्टेशनरी observer खड़ा है। source से जनरेट होने वाली साउंड जितनी फ्रीक्वेंसी की है एज it is observer उसी फ्रीक्वेंसी को सुन रहा है, जिसके नतीजे में अगर हम frequency heard by the observer describe करें तो वो सिंपल फार्मूला से आ जाएगी which is F is equal to V divide by lambda. तो इस सिचुएशन में हमारे पास फ्रीक्वेंसी की value number of vibrations reaching observer in 1 second is F is equal to V divide by lambda. Number of vibration reaching the observer in 1 second is known as frequency. तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी? Speed of the sound wave divided by wavelength of the sound wave. अब स्टूडेंट्स अगर यहां से हम वेवलेंथ की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो वेवलेंथ की वैल्यू आ जाएगी lambda is equal to V divided by F. इस सिचुएशन में चूंकि observer और source के दरमियान में किसी किस्म की relative motion नहीं है, इस वजह से हमें कोई चेंज सुनाई नहीं देगा। ठीक है, अब हम Next केस की तरफ चलते हैं जिसमें हम observer को मूव करवाएंगे और source को स्टेशनरी रखेंगे। Next पोर्शन इसमें आ जाएगा when source is at rest. Students इसमें देखिए कि हमारे पास एक source है जो कि एक साउंड प्रोड्यूस कर रहा है जिसकी फ्रीक्वेंसी f के इक्वल, वेवलेंथ लैम्डा के इक्वल और स्पीड v के इक्वल है। सामने एक observer खड़ा हुआ है। अब अगर आप observer को मूव करवाते हैं टुवर्ड्स द source या अवे फ्रॉम द source, तो दोनों सिचुएशंस में हम गौर करें तो हमें यह बात पता चलती है कि जो साउंड source प्रोड्यूस कर रहा है उसकी वेवलेंथ कांस्टेंट रहती है। तो इस केस में आपने ये याद रखना है कि जब भी source रेस्ट पे होगा, source से प्रोड्यूस होने वाले साउंड की वेवलेंथ हमेशा कांस्टेंट रहती है। तो यहां पे हम मेंशन कर देते हैं कि in this case wavelength of the wave that remains constant. Wavelength सिर्फ उस सिचुएशन में चेंज होगी जब आप source ऑफ साउंड को मूव करवाएंगे। अब स्टूडेंट्स इसमें हम फर्दर क्लासिफाई करते हैं दो cases, when observer is moving towards the stationary source, when observer is moving away from the stationary source. तो इसमें फर्स्ट केस बनेगा जो कि बेसिकली आर्टिकल का केस नंबर 2 है। इसको हम डिस्क्राइब कर सकते हैं when observer is moving towards stationary source.
जी स्टूडेंट्स, तो अब हम देखते हैं हमारे पास एक source है जो कि v स्पीड, f फ्रीक्वेंसी और लैम्डा वेवलेंथ की साउंड को जनरेट कर रहा है और उसके सामने एक observer है। इनिशियली दोनों रेस्ट में हैं और इस सिचुएशन में observer को रिसीव होने वाली waves की फ्रीक्वेंसी सपोज कर लेते हैं 5 हर्ट्ज है। अब हम observer को कांस्टेंट स्पीड u नॉट से source की तरफ मूव करवाना शुरू करते हैं और अगर अब हम ऑब्जर्व करें तो waves reaching to the observer in 1 second उसकी तादाद बढ़ गई है। अब स्टूडेंट्स, इस सिचुएशन में हम देख सकते हैं कि साउंड observer की तरफ मूव कर रहा है और observer साउंड की तरफ मूव कर रहा है। अब अगर हम दोनों की रिलेटिव वेलोसिटी को डिस्क्राइब करते हैं तो हमें यह बात पता है कि जब भी दो वेलोसिटीज ऑपोजिट डायरेक्शन में होती हैं तो रिलेटिव वेलोसिटी की वैल्यू हमेशा उन दोनों का सम होती है, जो कि इस केस में साउंड की स्पीड और observer की स्पीड का सम बन जाएगी। तो अब हम इसको डिस्क्राइब करते हैं। ये हमारे पास source है जो कि एक साउंड जनरेट कर रहा है जिसकी वेलोसिटी v, फ्रीक्वेंसी f और वेवलेंथ लैम्डा के इक्वल है, जबकि इसके सामने हमारे पास एक observer है जो कि u नॉट कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है टुवर्ड्स द source. अब इसकी रिलेटिव वेलोसिटी हम डिस्क्राइब कर चुके हैं, that is v relative which is equal to इन दोनों वेलोसिटीज की डायरेक्शन चूंकि एक दूसरे के ऑपोजिट है, हम इन दोनों का सम करेंगे तो वो किसके इक्वल आ जाएगा, रिलेटिव वेलोसिटी के इक्वल आ जाएगा। अब चूंकि स्टूडेंट्स यहां पे रिलेटिव वेलोसिटी एग्जिस्ट करती है, इस वजह से अपेरेंट चेंज इन फ्रीक्वेंसी भी होगा, जिसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर दिस केस हम फ्रीक्वेंसी को नाम देते हैं F A which is equal to V relative divided by lambda. अब स्टूडेंट्स v रिलेटिव की वैल्यू हमने यहां पे डिस्क्राइब कर ली है, जबकि वेवलेंथ की वैल्यू v ओवर f होती है, वो हम पहले ही डिस्क्राइब कर चुके हैं। दोनों वैल्यूज हम इस रिलेशन में प्लेस करते हैं तो ये वैल्यू कुछ इस तरह से बन जाएगी, v plus u naught divided by v over f। अब चूंकि ये f बटे का बटा है, ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और resulting apparent change in frequency for this case v plus u naught divided by v multiply by f, ये हमारे पास apparent change in frequency generate होगा। अब स्टूडेंट्स अगर हम इस रिलेशन के ऊपर गौर करते हैं तो हमें यह बात पता है कि ऊपर वाला फैक्टर चूंकि सम हो रहा है, इस वजह से न्यू फ्रीक्वेंसी या चेंज फ्रीक्वेंसी का आंसर ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी से हमेशा ग्रेटर आएगा, जो कि हम ऑब्जर्व भी कर चुके हैं कि जब भी एक observer source ऑफ साउंड की तरफ मूव करता है तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू इंक्रीज करती है। यहां पे हम लिख सकते हैं कि फर्स्ट केस में फ्रीक्वेंसी की वैल्यू ग्रेटर होती है ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी से। अब हम चलते हैं Next केस में जिसमें observer को सोर्स ऑफ साउंड से हम अवे मूव करवाएंगे। आइए देखते हैं। Case 3, when observer is moving away from stationary source. Students, once again हम वही सिनेरियो कंसीडर करते हैं जिसमें हमारे पास एक source है जो कि v speed, wavelength, lambda wavelength और f frequency की साउंड जनरेट कर रहा है और उसके सामने एक observer है। इनिशियली observer रेस्ट पोजीशन में है, तो number of waves reaching the observer in 1 second उसी तरीके से हम वैल्यू सपोज कर लेते हैं कि 5 हर्ट्ज के इक्वल है। अब हम observer को कांस्टेंट स्पीड you not से source से अवे मूव करवाना शुरू करते हैं, जिसकी वजह से number of waves reaching the observer per second की वैल्यू डिक्रीज हो जाती है और हम सपोज कर लेते हैं कि इन दिस केस वो 3 रह जाती है। तो इस तरीके से relative motion होगी। अब यहां पे relative motion की अगर हम वैल्यू की बात करते हैं तो चूंकि साउंड की डायरेक्शन और observer की स्पीड की डायरेक्शन सेम है, तो इस सिचुएशन में जब भी हमने रिलेटिव स्पीड कैलकुलेट करनी होती है तो हम बिगर स्पीड में से स्मॉलर स्पीड को माइनस कर देते हैं। तो definitely speed of sound is much greater than the speed of the observer. इस वजह से यहां पे रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड करने के लिए हम v में से u naught को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो आइए अब हम इसको देखते हैं। उसी तरह से हमारे पास एक सोर्स ऑफ साउंड है जो कि v स्पीड, f फ्रीक्वेंसी और लैम्डा वेवलेंथ की साउंड जनरेट कर रहा है। इसके सामने एक observer है जो कि सेम स्पीड u naught से away from the source move कर रहे हैं। अब रिलेटिव वेलोसिटी के लिए v रिलेटिव किसके इक्वल आ जाएगा, v माइनस u naught. अब स्टूडेंट्स चूंकि यहां पे रिलेटिव वेलोसिटी एग्जिस्ट करती है, इस वजह से Doppler Effect भी एग्जिस्ट करेगा और फ्रीक्वेंसी में चेंज भी जनरेट होगा। और इस केस के लिए हम चेंज इन फ्रीक्वेंसी को एफ बी से रिप्रेजेंट करते हैं, which is equal to V relative divided by lambda. अब v रिलेटिव की वैल्यू हम यहां पे कैलकुलेट कर चुके हैं और लैम्डा की एज इट इज पहले वाली वैल्यू यूज की जाएगी और हमारे पास इस फॉर्मूला की शेप कुछ इस तरह से बन जाएगी, v minus u naught divided by v over f। इसको अरेंज कर लेते हैं तो सेकंड केस की frequency v minus u naught divided by v multiply by f इस तरह से आ जाएगी।
अब स्टूडेंट फार्मूला को देख के हमें पता चल रहा है कि ऊपर वाला फैक्टर v में से u naught को माइनस करने के बाद v से डिवाइड किया जा रहा है, तो डेफिनेटली एफ बी का आंसर हमेशा f से स्मॉलर होगा। और ये हमारी ऑब्जर्वेशन भी है कि जब भी हम सोर्स ऑफ साउंड से अवे मूव करते हैं तो इस सिचुएशन में फ्रीक्वेंसी की वैल्यू डिक्रीज करती है, जो कि हम पहले भी एक्सप्लेन कर चुके हैं। हम यहां पे लिख सकते हैं कि in this case F B is smaller than F. अब स्टूडेंट्स इसके बाद हमने नेक्स्ट सिचुएशन की तरफ चलना है जिसमें हम observer को रेस्ट पोजीशन में रखेंगे जबकि source को मूव करवाएंगे। तो आइए अब हम इस केस को देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट सिचुएशन कंसीडर करते हैं when source is moving. Students अभी हमने ये बात की थी कि वेवलेंथ तब तक कांस्टेंट रहती है जब तक source स्टेशनरी होता है। जैसे ही आप source को मूव करवाना शुरू कर देंगे तो वेवलेंथ की वैल्यू चेंज होना शुरू हो जाती है। यहां पे हमने इस चीज को स्टडी करना है कि किस तरीके से वेवलेंथ चेंज होती है। तो सपोज करें कि हमारे पास एक source है जो कि लैम्डा वेवलेंथ की साउंड जनरेट कर रहा है और उसके सामने एक observer है। इनिशियली चूंकि source रेस्ट पोजीशन में है, इस वजह से observer तक पहुंचने वाली साउंड की वेवलेंथ भी लैम्डा के इक्वल होगी, जिसको हम यहां पे नोट कर लेते हैं। अब इमेजिन करें कि ये source यू एस स्पीड से observer की तरफ मूव करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से हमें क्लियरली नजर आ रहा है कि source और observer के दरमियान में साउंड की वेवलेंथ डिक्रीज हो गई है, जिसको हम लैम्डा सी से रिप्रेजेंट कर लेते हैं। अगर हम लैम्डा सी को लैम्डा के साथ कंपेयर करते हैं तो हमें क्लियरली पता चल रहा है कि लैम्डा सी की वैल्यू लैम्डा से कम है। अब स्टूडेंट्स दोबारा इसी सिनेरियो को हम कंसीडर करते हैं, लेकिन अब की दफा हमने source को यूएस स्पीड से observer से अवे मूव करवाना है। तो इस सिचुएशन में source और observer के दरमियान में जो साउंड है उसकी वेवलेंथ इनिशियल वेवलेंथ से बढ़ जाती है, जिसको हम लैम्डा डी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहां पे बात क्लियर हो जाती है कि जब भी source मूव करता है तो वेवलेंथ की वैल्यू चेंज होती है और वो डिपेंड करती है कि source observer की तरफ मूव कर रहा है या observer से अवे मूव कर रहा है। तो इसके लिए हम लिख सकते हैं when source moves the wavelength of sound does not remain constant. अब स्टूडेंट ये वेवलेंथ कितना चेंज होती है, it depends upon the speed of the source. तो उसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, delta lambda, this is the change in the wavelength which is equal to speed of source divided by frequency. इसमें स्टूडेंट ये फैक्टर जो होता है that is known as Doppler shift. तो ये रिलेशन हमारे पास बन जाएगा delta lambda which is equal to U S divided by F. हम यहां से कह सकते हैं कि डॉपलर शिफ्ट की value speed of the source पे डिपेंडेंट होती है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू तो कांस्टेंट होती है। अब स्टूडेंट हमने इसमें वो दो केसेस स्टडी करने हैं कि जब source observer की तरफ मूव कर रहा था और source observer से अवे मूव कर रहा था। तो आइए देखते हैं। तो केस नंबर 4 बनता है when source is moving towards stationary observer. Students इसको हम ऑब्जर्व करते हैं कि हमारे पास वही source है जो कि लैम्डा वेवलेंथ, एफ फ्रीक्वेंसी और we speed की साउंड जनरेट कर रहा है और उसके सामने एक स्टेशनरी observer खड़ा है। अब अगर हम यू एस स्पीड से source को observer की तरफ मूव करवाना शुरू कर देते हैं तो हम ये बात पहले ही डिस्क्राइब करके आए हैं कि वेवलेंथ की वैल्यू डिक्रीज हो जाती है which depends upon the speed of the source. तो इस केस में अगर हम रिलेटिव वेलोसिटी की बात करें तो वो v माइनस यू एस बन जाएगी, क्योंकि direction of propagation of the sound और direction of motion of the source same है। तो इसको हम इस तरह से डिस्क्राइब करते हैं, this is the source जो कि v स्पीड, f फ्रीक्वेंसी और लैम्डा वेवलेंथ की साउंड जनरेट करता है और इसके सामने एक observer खड़ा है। अगर हम इस source को u s स्पीड से observer की तरफ मूव करवा देते हैं तो रिलेटिव वेलोसिटी की वैल्यू क्या हो जाएगी? V relative is equal to same direction में हम v में से us को माइनस कर देंगे। अब इस केस में चेंज इन वेवलेंथ क्या होगा? चेंज इन लैम्डा। सपोज कर लें जो वेवलेंथ observer को मिल रही है उसको हम नाम देते हैं लैम्डा सी का। Lambda c that is equal to lambda minus delta lambda. अब यहां पे हमने डॉपलर शिफ्ट को ओरिजिनल वेवलेंथ में से इसलिए सब्ट्रैक्ट किया है क्योंकि वेवलेंथ की वैल्यू डिक्रीज होती है due to the motion of the source towards observer. अब अगर हम इन दोनों की वैल्यूज प्लेस करते हैं तो लैम्डा सी की वैल्यू आ जाएगी v divided by f minus U S divided by f। Simplify कर लेते हैं तो लैम्डा सी की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी? V minus U S divided by f। अब हम इस केस में चेंज इन फ्रीक्वेंसी को स्टडी करेंगे। So frequency is given by, frequency is given by, इस केस में फ्रीक्वेंसी को एफ सी से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, that is equal to V divided by lambda C। अब स्टूडेंट्स इससे Next देखिए, एफ सी v की value as it is divided by lambda c की वैल्यू अभी हमने कैलकुलेट किया which is v minus U S divided by f। इस रिलेशन को हम अरेंज कर लेते हैं तो ये कुछ इस तरह से बनेगा, F C is equal to V divided by V minus U S multiply by F. So this is the frequency for the case. बटे में सब्ट्रैक्शन का साइन है जिसकी वजह से ये वैल्यू डिक्रीज करेगी। अगर हम स्मॉलर वैल्यू से डिवाइड करेंगे तो यहां पे आंसर ग्रेटर आ जाएगा। तो हम लिख सकते हैं F C is greater than F, जो कि कॉमन ऑब्जर्वेशन भी है कि अगर सोर्स ऑफ साउंड आपकी तरफ आ रहा होता है तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू इंक्रीज करती है। अब स्टूडेंट्स हम इसके लास्ट केस की तरफ मूव करते हैं जिसमें हम source को observer से अवे मूव करवाएंगे। Case number 5, when source is moving away from stationary observer. जी स्टूडेंट्स, हम उसी सिनेरियो को दोबारा कंसीडर करते हैं जिसमें हमारे पास एक source है जो कि v speed, f frequency और लैम्डा वेवलेंथ की साउंड जनरेट करता है। इसके सामने एक स्टेशनरी observer है। इनिशियली ये जो साउंड प्रोड्यूस कर रहा है उसकी वेवलेंथ कांस्टेंट है। जैसे ही हम source को यूएस स्पीड से observer से अवे मूव करवाना शुरू करते हैं तो आपको नजर आ रहा है कि observer और source के दरमियान में जो साउंड है उसकी वेवलेंथ इंक्रीज कर चुकी है, जिसको हम लैम्डा डी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब इस केस को हम डिस्क्राइब करते हैं तो देखिए, दिस इज द source जो कि v स्पीड, f फ्रीक्वेंसी और लैम्डा वेवलेंथ की साउंड जनरेट करता है। इसके सामने एक स्टेशनरी observer है। हम इस source को observer से अवे मूव करवाते हैं with the constant speed US। इस केस में अगर हम रिलेटिव वेलोसिटी की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो v relative that is equal to opposite direction की वजह से v प्लस यूएस आ जाएगा। अब चूंकि इस केस में भी रिलेटिव वेलोसिटी एग्जिस्ट करती है तो यहां पे Doppler Effect को ऑब्जर्व किया जा सकता है। अब स्टूडेंट्स, हम इस केस में चूंकि source मूव कर रहा है, पहले चेंज इन वेवलेंथ को स्टडी करते हैं। तो चेंज इन वेवलेंथ, इसको हमने नाम दिया है लैम्डा डी का, that is equal to lambda plus delta lambda. यहां पे हमने ओरिजिनल वेवलेंथ लैम्डा में डॉपलर शिफ्ट को ऐड इस वजह से किया है क्योंकि जब आप source को अवे मूव करवाते हैं तो इस सिचुएशन में sound between the source and the observer उसकी वेवलेंथ इंक्रीज कर जाती है। तो इंक्रीज की इस वजह से हम यहां पे प्लस का साइन यूज करेंगे। अब इन दोनों की वैल्यूज प्लेस करते हैं तो ये बन जाएगा v डिवाइडेड बाय f प्लस इसकी वैल्यू आ जाएगी us डिवाइड बाय f, और इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो लैम्डा d की वैल्यू आ जाएगी v plus us divided by f। This is the value of the new wavelength. अब स्टूडेंट्स, हमने चूंकि फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है तो इसके लिए हम लिखेंगे so frequency is given by, इस केस में फ्रीक्वेंसी को हम एफ डी से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, which is equal to V divided by lambda D. V as it is आ जाएगा, जबकि लैम्डा डी की वैल्यू अभी हमने कैलकुलेट कर लिया, which is V plus U S divided by F. इसको अरेंज कर लेंगे तो हमारे पास इसका रिजल्ट बन जाएगा F D that is equal to V divided by V plus U S multiply by F, which is the value of the frequency for the case when source is moving away from the stationary observer. अब स्टूडेंट्स अगर हम इस रिलेशन को गौर से देखते हैं तो इसके बटे में V और US दोनों आपस में ऐड हो रहे हैं, जिसकी वजह से आंसर इंक्रीज करेगा। अब अगर हम V को एक बिगर वैल्यू से डिवाइड करते हैं तो इसका आंसर डिक्रीज करेगा। सो हम इस केस में लिख सकते हैं कि in this case F D is smaller than F, जो कि हमारी कॉमन ऑब्जर्वेशन भी है कि जब भी सोर्स ऑफ साउंड हमसे अवे मूव करेगा तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू डिक्रीज करती है। स्टूडेंट्स ये है हमारे पास चार केसेस। इसके अलावा कुछ पॉइंट्स हैं Doppler Effect से रेलेवेंट, तो आइए उनको हम देखते हैं। अब स्टूडेंट्स हम उस कंडीशन को देखते हैं जिसमें सोर्स या observer मूव कर रहा होता है लेकिन Doppler Effect एग्जिस्ट नहीं करता। तो सपोज कर लें कि हमारे पास एक सोर्स ऑफ साउंड है जो कि रेस्ट पोजीशन में है और एक observer उसके गिर्द सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है। इस सिचुएशन में बेशक observer मूव कर रहा है लेकिन observer और सोर्स के दरमियान में चूंकि रिलेटिव वेलोसिटी की वैल्यू जीरो है, इस वजह से आपको Doppler Effect ऑब्जर्व नहीं होगा। इसी प्रोसेस में अगर आप observer को at the centre of the circle रख लें और सोर्स को कांस्टेंट स्पीड से सर्कुलर पाथ में मूव करवाना शुरू कर दें तो भी हमें किसी किस्म का Doppler Effect ऑब्जर्व नहीं होगा, क्योंकि इस सिचुएशन में भी रिलेटिव वेलोसिटी की वैल्यू जीरो होती है। अब अगर एक और कंडीशन देखें, फर्ज कर लें कि हमारे पास एक सोर्स और एक observer है जो कि दोनों इनिशियली अभी रेस्ट पोजीशन में हैं। अगर हम इन दोनों को सेम स्पीड से सेम डायरेक्शन में मूव करवाना शुरू कर दें और अब अगर हम Doppler Effect की बात करते हैं तो इस सिचुएशन में भी Doppler Effect की वैल्यू जीरो आती है। उसकी वजह यह है, चाहे दोनों observer और सोर्स मूव कर रहे हैं लेकिन उनकी रिलेटिव वेलोसिटी की वैल्यू जीरो होती है। तो पॉइंट हमें यहां से यह समझ आती है कि जब भी रिलेटिव वेलोसिटी की वैल्यू जीरो होगी आपको किसी किस्म का फ्रीक्वेंसी में चेंज ऑब्जर्व नहीं होगा। तो इसको हम डिस्क्राइब कर लेते हैं। Whenever relative motion between source and observer is zero, there is no Doppler effect. जी स्टूडेंट्स, अब देखिए, फर्ज कर लें कि हमारे पास एक source है और दो observer हैं ए एंड बी, जिसमें से observer ए source के करीब है जबकि observer बी source से कुछ फासले पे खड़ा हुआ है। अब अगर हम source से साउंड प्रोड्यूस करते हैं तो दोनों को सेम फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्व होगी। अब यहां पे फर्क इस चीज का है कि observer ए चूंकि source के करीब खड़ा हुआ है, इस वजह से उसको लाउड साउंड सुनाई देगी और observer बी जो कि source से कुछ फासले पे है उसको लो वॉइस सुनाई देगी। तो यहां पे number of waves reaching the observer is same for the observer A and B. तो हम कह सकते हैं कि Doppler Effect source और observer के दरमियान में डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता। तो ये हमारे पास सेकंड पॉइंट बन जाएगा, Doppler Effect does not depend upon distance between source and observer. Students, ये है हमारा आज का आर्टिकल। उम्मीद करते हैं आपको समझ आ गया होगा। इजाजत चाहते हैं, अल्लाह हाफिज।